हेलो दोस्तों, welcome to Unacademy. मेरा नाम है कृतिका और अनअकैडमी पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, आपके पेपर वन की यूनिट है Indian logical reasoning. Logical reasoning में अभी रिसेंटली एक नया टॉपिक ऐड हुआ है जो लगभग दो या तीन सालों से ज़्यादा फ्रीक्वेंटली उस टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं। उस टॉपिक का नाम है indian logic, मतलब भारतीय तर्क। क्या है, कैसे इसको पढ़ा जाए, क्योंकि काफ़ी लोग जो स्पेशली जो हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं स्टूडेंट्स, उनके लिए थोड़ा सा डिफरेंट डिफिकल्ट होता है इसको पढ़ना, as well as Hindi English medium वालों के लिए भी डिफिकल्ट है, क्योंकि जो टर्मिनोलॉजी है इसकी वो थोड़ी सी डिफिकल्ट है। तो दोस्तों, आपके इसी परमानेंट प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के साथ में मैं आ चुकी हूँ आप लोगों के लिए फ्री सेशन लेके indian logic पे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि indian logic के अंदर आपके लिए बिल्कुल फ्री सेशंस मैं लाने वाली हूँ, जिसमें इंट्रोडक्शन से लेकर के उसका कंक्लूड तक मैं आप लोगों के साथ में फ्री में आपको पढ़ाऊंगी। ये क्लासेस कहाँ होंगी, इन सब के बारे में आपको जानकारी दे देते हैं, लेकिन उसके पहले एक बार हम हमारे indian logic के syllabus को समझ लें कि हम आखिर ये चीज़ है क्या। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आप चाहते हैं आपके पेपर वन की यूनिट पे, तो यूनिट नंबर सिक्स आती है लॉजिकल रीजनिंग की। लॉजिकल रीजनिंग के अंदर गाइज इसके इसके syllabus को हम लोग फिफ्टी परसेंट डिवाइड कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट में आती है आपके सिंपल लॉजिकल रीजनिंग और रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट में आता है आपके indian logic. जिस अब आप देख सकते हैं कि indian logic का कंप्लीट syllabus लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट कवर कर रहा है। मीन्स ऑफ नॉलेज से इसकी स्टार्टिंग होती है, फिर आपके आते हैं प्रमाण। प्रमाणों के बाद में कि कितने तरीके के आपके प्रमाण होते हैं, आपके अनुमान क्या होता है, अनुमानों के प्रकार, व्याप्ति, हेतुभाव, ये सब। देखिए ये आपको दिखने में बहुत छोटा syllabus लग सकता है दोस्तों, बट अभी रिसेंट डेटा के अकॉर्डिंग 2020 के जो एग्जाम्स हुए थे सितंबर में स्टार्ट हो गए थे, नवंबर तक एग्जाम चले हैं। उसमें दोस्तों कई बार तो क्वेश्चंस ऐसे आए हैं कि लॉजिकल रीजनिंग में five out of five questions Indian logic से ही पूछ लिए गए हैं। तो दोस्तों अगर आपका ये यूनिट प्रिपेयर रहता है तो फाइव आउट ऑफ फाइव क्वेश्चंस अगर आपके सही होते हैं तो मान के चलिए कि टेन नंबर्स आप यहाँ पे सिक्योर कर रहे थे। और दस नंबर सिक्योर होने का मतलब ये है कि जो बोलते हैं कि हम पॉइंट वन से रह गए jrf में या पॉइंट वन से रह गए नेट में, तो आप सोचिए कि वहाँ पे दस नंबर आपकी कितनी बड़ी हेल्प कर सकते हैं। और इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है, आपको सीधा सीधा इस indian logic के टॉपिक्स को ईजी वे में, बिल्कुल सिंपल भाषा में, और अगर आप मेरे पर्सनल नोट्स के साथ में पढ़ना चाहते हैं तो करना कुछ भी नहीं है, इस टॉपिक को सीधा सा समझना है और मेरी क्लासेस को ज्वाइन करना है। ये था हिंदी में, इंग्लिश में, सॉरी वो था इंग्लिश में। हिंदी में भी अगर बात करें तो वही आपके आ जाता है दोस्तों भारतीय तर्कशास्त्र, जिसमें ज्ञान के साधन, प्रमाण, अनुमान, उनकी प्रकार, व्याप्ति और हेतुभाव। तो देखिए दोस्तों, इसके बिल्कुल फॉर्मेट को समझने से ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हमने इस चीज़ को कितना अप्लाई किया है। indian logic के अंदर अक्सर सवाल आपको सिचुएशन में डाल के पूछा जाता है कि अगर सिचुएशन कुछ ऐसी है तो उस जगह पे कौन सा अनुमान होगा, कौन सा प्रमाण होगा, हेतुभाव क्या होगा।
ऐसे करके आपके जो भी indian logic से रिलेटेड सवाल आते हैं वो सभी आपके इन जो टॉपिक आपको नजर आ रहा है यहाँ से पूछे जाते हैं। तो इनको थोड़ा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा और उस डिटेल में पढ़ने के लिए आपको करना कुछ नहीं है। काफ़ी लोगों का एक सवाल हो सकता है कि मैम क्या ये क्लासेस यूट्यूब पे होंगी? तो जी नहीं दोस्तों, ये क्लासेस होंगी अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे ये क्लासेस हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस हैं। काफ़ी लोगों को लगता है कि सिर्फ पेड क्लासेस वहाँ होती है, ऐसा नहीं है। मैं खुद आप लोगों की क्लास लूँगी। आपको वहाँ पे कैसे पहुँचना है उसका मैं आपको तरीका बता देती हूँ। सभी के पास में एंड्रॉइड फ़ोन होगा, अपने फ़ोन में आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों आपसे सबसे पहले पूछा जाएगा कि आपका गोल क्या है, लाइक आप कि, किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। तो जैसे कि आप NTA UGC NET की तैयारी कर रहे हैं तो आपको वहां पे अपना गोल NTA UGC NET लगा देना है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे दोस्तों कोई सी भी अगर आप शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले आपको रजिस्टर्ड करवाना होगा। वो रजिस्टर्ड या तो आप अपनी मेल आईडी से करा सकते हैं या आप अपने मोबाइल नंबर से करा सकते हैं। तो जैसे ही अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल किया, अपनी कैटेगरी याद रखिएगा दोस्तों NTA UGC NET, ठीक है, NTA UGC NET category choose कर ली। इसके बाद में गाइज आपको वहां पे सर्च करना है कृतिका पारिक। देखिए यहाँ पे आपके सामने सर्च का ऑप्शन आएगा। जैसे ही सर्च करेंगे कृतिका पारिक, कुछ मेरी ऐसी प्रोफाइल आपको वहां पे नजर आ जाएगी। उसके बाद में आपको सीधा मुझे वहां पे फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद में दोस्तों मेरी जितनी क्लासेस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएगा। अब मेरी ये क्लासेस कब होंगी, कहाँ होंगी, तो उसके बारे में मैं आपको बता दूं दोस्तों। मेरी इस क्लास का टाइम रहने वाला है रात को 9 बजे, nine P M, nine P M पे मेरी ये क्लास रहेगी। कब से कब तक होगी क्लास? तो गाइस ये क्लास हमारी स्टार्ट होने वाली है थर्सडे से, मतलब कि गुरुवार से। डेट वाइज अगर मैं बात करूं तो हमारी इन क्लासेस की शुरुआत हो जाएगी दोस्तों आपकी 27 तारीख से, twenty seven, twenty seventh of May से रात को 9 बजे फ्री क्लासेस होने वाली है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे indian logic की। उस क्लास का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आपको क्या करना है, क्लास को एनरोल कराना है। जैसे ही आप एनरोल करवाएंगे आपको ऑप्शन आएगा नोटिफाई मी का, तो वहां पे क्लास को एनरोल कराते ही आप नोटिफाई मी का अगर बटन दबाते हैं तो आपको सीधा क्लास का नोटिफिकेशन भी पहुंच जाएगा। अब एक चीज और, आप लोग अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे पहली बार जा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपके पास में एक ऐसा कूपन कोड होना चाहिए जिसकी मदद से आप क्लास को अनलॉक करा सकें। तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, अनअकैडमी पर चाहे आप किसी क्विज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, स्पेशल क्लास ले रहे हैं या आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, आप वहां पे गाइस UGC 10 रेफरल कोड आप लगा सकते हैं। मतलब ये आपसे पूछा जाएगा have you any invite code, तो आप वहां लगाएंगे ugc 10। जब भी सब्सक्रिप्शन ले कहीं पर भी रजिस्टर कराना है अनअकैडमी पे तो कोड ugc 10 आप लगा सकते हैं।
इससे आपको एक रुपया नहीं देना है, आपकी क्लासेस अनलॉक हो जाएंगी। इसी के साथ साथ दोस्तों क्विज और स्पेशल क्लासेस के बारे में हमने जानकारी ले ली। अब बात कर लेते हैं प्लस क्लासेस की। मेरी प्लस क्लासेस के लिए गाइस नया बैच आ रहा है आप लोगों के लिए जून के फर्स्ट वीक में, जहां पे पेपर वन और पेपर टू दोनों की मैं क्लासेस ला रही हूं। तो अब दोस्तों समय नहीं है हमारे पास में, मैं आप लोगों के लिए फ्री कंटेंट भी प्रोवाइड करवा रही हूँ, प्लस क्लासेस में भी दे रही हूँ, यूट्यूब पर भी करवा रही हूँ और क्विजेस भी मैं ऑर्गेनाइज करवाती हूँ। तो अगर किसी को भी ये लगे कि मैम हमारी प्रिपरेशन नहीं है या हम कैसे तैयारी करेंगे, नेट बहुत टफ एग्जाम है, देखिए आपको डिमोटिवेट करने के हज़ार फैक्टर हैं दोस्तों और मोटिवेट रहने के भी हज़ार फैक्टर हैं। तो जो आपकी लिस्ट है कि आई कांट do it, उसमें से टी को कर दीजिए कट, फिर आपके लिए सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ बच जाती है, आई कैन डू इट. अगर आप लोगों के पास में अनअकैडमी है, आपके पास में आपका खुद का अगर जज्बा है दोस्तों, तो एवरीथिंग इज पॉसिबल. और अगर आपके साथ में हमारे जैसे लोग काम कर रहे हैं, अनअकैडमी अगर आपके साथ में है दोस्तों, तो आप सोचिए कि इस पैंडेमिक की सिचुएशन में आपकी लर्निंग बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं हुई है। तो अगर आपको चाहिए कि आप अपने गोल्स को क्लियर कर सके, जो लाइफ में ऊंचाइयां लेना चाहते हैं वो ले सकें, तो अपने लक्ष्य पे जमे रहिए। जो भी क्लासेस हो रही हैं, जो कुछ भी आप करना चाहते हैं, उस सबको लेके डेडिकेट रहें और स्टे मोटिवेटेड गाइस। काफ़ी लोगों को लग रहा है कि एग्जाम नहीं होगी, तो देखिए गाइस ये अपने माइंड से निकाल दीजिए। एनटीए ने पिछले साल भी एग्जाम करवाया था, हो ठीक है, दो बजे साल में दो के बजाय एक बार एग्जाम हो रही है, बट एग्जाम डेफिनेटली होगा और वो दिन भी आ जाएगा। अगर एक साल पहले किसी ने प्रिपरेशन स्टार्ट करी होगी तो आज भी अगर उनको बोलें कि कल आपका एग्जाम है तो वो कहीं ना कहीं ऐसे होंगे कि नहीं मैम टाइम चाहिए। तो गाइज अगर आपको चाहिए कि आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन प्रॉपरली होती रहे तो कनेक्ट रहें और ये बिल्कुल ना सोचें किसी भी तरीके का डीमोटिवेशन आप में नहीं आना चाहिए। और डीमोटिवेशन तो बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि हम आपके साथ में हैं और बिल्कुल अपने गोल्स के लिए आपको प्रिपेयर रहना है। और गाइस गोल्स की तैयारी, गोल को हम और कैसे अचीव कर सकते हैं, उसके लिए है आपके लिए अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन। सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये होता है कि आखिर सब्सक्रिप्शन क्यों लिया जाए। देखिए दोस्तों, live classes, test series, doubt clearing session, ये सब तो होते ही हैं। इसी के साथ साथ वहां पर आपको मिलता है एक ऐसा माहौल जहां पर आपको लगता है कि हमारे कॉम्पिटिटर हैं हमारे सामने। घर में रह के अगर आप सेल्फ स्टडी करते हैं तो हमें लगता है चार पन्ने पढ़ लिए, आज के लिए हो गया। लेकिन अगर आप अपने कॉम्पिटिटर्स को देखते हैं जो आपसे डबल पढ़ रहे हैं, ट्रिपल पढ़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप भी मोटिवेटेड रहते हैं कि नहीं मुझे कुछ करना है, ठीक है। तो अगर आप अपने साथियों के साथ में जुड़ करके ग्रुप स्टडी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है। लेना कैसे है, अर्निंग लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, अपनी कैटेगरी चूज करनी है और प्लान सेलेक्ट करना है प्लस का या आइकॉनिक का। प्लस सब्सक्रिप्शन का गाइस बारह महीने का प्लान आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। बारह महीने का सब्सक्रिप्शन आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। और आप अगर अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेते भी हैं दोस्तों, तो सब प्लस सब्सक्रिप्शन लेते वक्त जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो रेफरल कोड, जैसा कि मैंने आपको बताया था ugc टेन, आप अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने के बाद में आपको इंस्टेंट टेन परसेंट का ऑफ अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन आज की पसंद आई होगी।
अगर आप मेरे साथ में फ्री में indian logic पढ़ना चाहते हैं तो डेट है 27 मई रात को 9 बजे अनअकैडमी लर्निंग ऐप, क्लास का लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन में मौजूद है, जहां पे आप लोग ugc 10 कोड की मदद से अपना सब्सक्रिप्शन, सॉरी, अपना क्लास को अनलॉक करा सकते हैं और सब्सक्रिप्शन लेते वक्त भी इस कोड का मदद ले सकते हैं 10% का इंस्टेंट ऑफ लेने के लिए। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू सो मच। मिलते हैं आप लोगों से 27 तारीख को indian logic की फ्री क्लास में।